अपने अगले टूर्गी ओर आईए तो आज का हमारा टूरिस पॉइंट है लोटेस देंप आईए आज मैं आपको इसके बारे में थोड़ी जानपारी देता हूँ लोटेस टेंप जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे बिल्कुल पीछे ये लोटेस टेंपिन है इसका नाम बहाई हाउस आफ वर्शिप भी है ये 13 नवंबर 1986 में बन कर तयार हुआ था और उसके बाद से आज तक इसमें अपने आर्किटेक्शर के लिए इतने अवार्ड जीते हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता इसका नाम लोटस टेंपिल कैसे बना इसका नाम लोटस टेंपिल इसलिए बना क्योंकि ये देखने में एक लोटस की तरह हैं और एक लोटस की तरह होने का आप देख सकते हैं कि इसमें 27 पेटल तो ये जो 27 पेटल है ये 9 9 के समू में हैं जिसमें 9 अंδर हैं 9 बाहर है और 9 उसके और बाहर और जो सबसे बाहर वाले पैटल हैं 9 वो इसके 9 दरवादे हैं जिसके जरीए हम इसके अंदर गुशकते हैं बहाई हाउस ओवर्शिप लोटस टेम्पिल को बहाई हाउस ओवर्शिप इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसकी स्थापना बहा उल्ला ने की जो की बहाई धर्म के भी स्थापक थी और उन्होंने 1863 के एपरोक्स बहाई धर्म की स्थापना की थी और उसके बाद उन्होंने पूरी दुनिया में ऐसे दस जगा टेंपल बनवाये जिसमें की एक टेंपल तूट गया और उसके बाद अब दुनिया में ऐसे नौ ही टेंपल है जहाँ पर अब एक टेंपल हमारी इंडिया में है जिसका नाम लोटस टेंपल है Lotus Temple सिर्फ किसी एक धर्म के लिए नहीं है बलकि ये दुनिया के हर धर्म के लिए खुला है यहां पर किसी भी धर्म का इंसान आकर यहां बैट कर अपनी दुआ करना, अपनी पूजा करना कुछ भी कर सकता है अपने शांत मन्द से अपने इश्वर को याद कर सकता है इसकी खुबसूरती के अगर बात करें तो इसकी खुबसूरती इसकी आर्किटेक्टर की वज़ा से है इस मंदिर को बनाने में जो आर्किटेक्ट आए थे वो इरान के थे जिनका नाम फरी बोष सहबा था जैसा कि आप देख सकते हैं वहाँ पर सोलर पैनल लगे हैं इस मंदिर का कुल बिजली खपत है 500 किलो वाट जिसमें से 120 किलो वाट बिजली यहां खुद से बन जाती है और इस तरह मासिक रूप से 1,20,000 रुपए की पचट है इस मंदिर के लिए भूमीदान अर्ध शीर रुस्तमपुर ने की थी जिन्हों ने अपनी जिन्दिगी की सारी कमाई इस नेक इरादे में समर्पित कर दी दोस्तों लोटस टेंपल घूमने के लिए हमें कुछ इंस्ट्रक्शन्स को फॉलो करना पड़ता है जैसे कि यहां पर ठाने पीने की चीज राना बिलकुल मना है और उसके बाद लोटस टेंपल के अंदर फोटोग्राफी करना भी मना है तो फ्रेंट्स कैसा लगा आपको हमारा लोटस टेंपल का ये टूर हमें कमेंट्स करके बताईए और हां हमारी वीडियो को लाइक भी करें अगर आपने कभी Lotus Temple नहीं घूमा है या आपके किसी दोस्त ने Lotus Temple नहीं घूमा है तो उसे घूमाईए हमारी वीडियो को शेर करके आप खुद भी Lotus Temple देखें और अपने दोस्त को भी रिखाएं Till then, Bye कर दो कर दोस्त कर दोस्त